इन्डिया जिस तरीके से पूरे इलाके को इस वक्त छावनी में तब्दील किया गया है किसानों का यहां तक पहुँचना असंभव लग रहा है लेकिन फिर भी अगर जैसे तैसे किसान पहुँच जाते हैं तो उसके बाद कैसे उनको रोका जाएगा यह आप देख सकते हैं कि चपपे चपपे पर यहां पर सुरक्षा कड़ी की गई है उस तरफ अगर हम आएंगे आप देखेंगे कि यह आरेफ के जवान मौझूद है और इनको लगतार डारेक्शन दी जा रही है इनको बताया जा रहा है कि कैसे इनको स्थिद्धी को काबू में करना है कि कोई अगर असमाजिक तक यहां पर चीजों को खराब करते हैं कानून को हाथ में लेते हैं तो फिर कैसे लौ एन ओर्डर को मेंटेन करना है अब आप यह देखिए कि यहां पर RF के जवान है CRPF की मौजूदगी है पुलिस के जवान मौजूद है महिला तुक्डियां भी मौजूद है और उधर तो यह तैयारी है ही यानि कि सिमेंटेट ब्लॉक्स है यहां पर कंटीले तार है बैरिकेटिंग यहां पर की गई है और यह संकरा रास्ता है जहां से लोग आ जा रहे हैं आवाजाही के लिए यह रास्ता है यानि कि अगर आपको हर्याना से आपको दिल्ली जाना है तो फिर आपको यह पैदल जाना होगा विकास ठाकूर मेरे सहयोगी आप तक तस्वीरे पहुंचा रहे है इस रास्ते का इस्तमाल करना होगा और यह आप ब्लॉक्स देख सकते हैं यह यहां पर सर्या है इस तरीके से यहां पर व्यवस्था की गई है जहां तक आगे हम जाते जाएंगे यहां तक आपको ऐसी ही तस्वीरे यहां पर नजर आएंगी इसी तरीके से ब्लॉक्स, कंटीले ताल, बैरिकेटिंग यहां पर की गई है उपर फ्लाय ओवर है वहां पर भी वैसे ही व्यवस्था है और लोग यहां पर पैदल आप देखिए कुछ काम है, बच्चों को ले कर जाना है कुछ मजबूरी है किसी जरूरी काम से पहुँचना है वहां पर पहुँचनगे फिर से हम आपको तस्वीरे वो दिखाते है यह आप देखिए कि किस तरीके से यहां पर यह पूरी मुस्तेदी के साथ जवान मौजूद है आरेफ के जवान मौजूद है इसके लावब पुलिस की मौजूदगी है और उधर सी आरपी एफ के जवानों की मौजूदगी है तो यह तस्वीरे इस वक्त हम आपको ग्राउंड जीरो से दिखा रहे हैं कि सिंगू बॉर्डर पर हालात क्या है हालात नियंत्रन में है लेकिन अगर कोई अपनी स्थती होती है तो उससे निप्टा जाएगा कामरे परसन विकास ठाकूर के साथ जस्प्रीत कौर, नियूज 18 इंडिया कि सिंगे अपनी स्थती है